Subscribe करें Forever Tech YouTube channel को लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स हासिल करने के लिए।
और दोस्तों welcome कहते हैं हम आपको अपने यूट्यूब चैनल Forever Tech में, जिसमें देखें आज हम आपको बताएंगे कि जब voltas के DC inverter air conditioner के इंडोर डिस्प्ले पे E1 error code display पे आ जाए तो इसका क्या मतलब होता है और ये क्यों आता है। तो आज मुकम्मल तफसील के साथ आपको बताएंगे। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखें होता ऐसा है, E1 जब आता है तो आपने देखा होगा कि जब इंडोर का ब्लोअर मोटर है या तो वो स्लो चल रही होगी या फिर बिल्कुल चल नहीं रही होगी, तो इस सूरत में ये error code आ सकता है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें फॉल्ट क्या क्या आएंगे और किन किन वजूहात की वजह से ये मसला आ सकता है। तो देखें जब ऐसा मसला आए तो ये कवर जो है आपने निकाल लेना है। इसका कवर जब आप निकालेंगे, देखें ये खुला हुआ है, तो आप इस कवर को निकाल लें तो इसके नीचे आपको पीसीबी और इसके अलावा फ़ैन मोटर जो है वो आपको ये यहाँ पे देखें ब्लोअर मिल जाएगा। तो इसके बाद आप इसको चेक कर सकते हैं। अब ब्लोअर मोटर जो है वो ऑलरेडी हमने खोल ली हुई थी, लेकिन सिर्फ आपको दिखा रहे थे कि कवर आपने खोलना है। तो देखें यहाँ पे अगर ब्लोअर मोटर खुद जाम हो गया है और जो नहीं चल रही है बिल्कुल, तो ये E1 error जो है वो डिस्प्ले पे आ सकता है, ठीक है। इसके अलावा ये देखें इसका जो इलेक्ट्रिक का कनेक्टर है यहाँ पे, ये देखें यहाँ पे इलेक्ट्रिक कनेक्टर है, अगर ये लूज़ कनेक्शन या फिर बिल्कुल नहीं लगा हुआ, देखें यहाँ पे ये बैठता है, देखें यहाँ पे, तो अगर ये किसी वजह से लूज़ कनेक्शन हो गया या इसकी वायर टूट गई है, कट गई है या बिल्कुल नहीं लगा हुआ, तो ये error आपको आ सकता है और बिल्कुल ब्लोअर मोटर जब चलेगी नहीं तो वो error आएगा आएगा। इसके अलावा और क्या हो सकता है पॉसिबल, ये देखें यहाँ पे इसका फीडबैक का जो कनेक्टर है, तो पीजी क्या होता है और फीडबैक क्या होता है, इस पर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, अगर आपने नहीं देखी तो वो देख लें तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ आएगी। तो अगर ये किसी वजह से नहीं लगा हुआ, लूज़ कनेक्शन हो गया, उतर गया है, और बाज़ औक़ात ऐसा भी हो जाता है कि वाइब्रेशन की वजह से भी बाज़ औक़ात ये गिर जाते हैं, निकल जाते हैं, तो अक्सर कंपनी यहाँ पे सिलिकॉन लगाती है, लेकिन फिर भी अगर किसी वजह से हो गया है तो ये error आ सकता है। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि अगर पीसीबी में फॉल्ट आ जाता है तो क्या क्या फॉल्ट हो सकता है पॉसिबल। तो देखें यहाँ पे अगर ये कैपेसिटर है तो ये किसी वजह से ख़राब हो जाता है या वीक हो जाता है, तो फिर भी मोटर जो है वो अच्छे से स्टार्ट नहीं लेगी और जो ये मसला आ सकता है। इसके अलावा यहाँ पे देखें ये रनिंग पॉइंट है, सॉरी ये कॉमन पॉइंट है, तो अगर कॉमन पॉइंट जो है यहाँ पे इलेक्ट्रिक नहीं आएगी तो फिर भी ये मसला आ सकता है। लेकिन इलेक्ट्रिक क्यों नहीं आएगी उसकी वजह भी आपको बताते हैं। देखें ये जो कॉमन है, ये देखें ये कॉमन पॉइंट जो है ये दो जगहों पे दो तरह से जो है पीसीबी में सर्किट में दो जगह से दो जगहों पे कनेक्टेड है। तो सबसे पहले तो ये कनेक्टेड है, ये देखें ये जो इंडक्टर है इसके ज़रिए से यहाँ पे ग्राउंडेड है। अगर किसी वजह से ये कैपेसिटर्स जो हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं, क्योंकि अगर कोई स्पाइक आती है, कोई फ्लक्चुएशन होती है, तो क्या होना है कि यहाँ से इंडक्टर से हो के और ये जो है ये स्पाइक जो है वो कैपेसिटर के ज़रिए ये ग्राउंड हो जाएगी। तो अगर यहाँ पे कोई मसला आ जाता है तो ये ओपन भी हो सकते हैं और यहाँ ये कैपेसिटर जो है वो शॉर्ट सर्किट भी हो सकते, हो सकते हैं। तो अगर इनमें कोई मसला आ जाएगा तो फिर भी ये मोटर जो है वो नहीं चलेगी और आपको error आएगी। तो इसके अलावा क्या हो सकता है, चूँकि यही इलेक्ट्रिक जो है वो यहाँ से इसके अंदर आ रही है, आ, क्या नाम है इसका, देखें यहाँ पे ये हंड्रेड ओम्स की रेजिस्टेंस लगी हुई है। तो अगर ये रेजिस्टेंस भी ख़राब हो जाती है, देखें इसका नंबर है रेजिस्टेंस 57, तो अगर ये ख़राब हो जाएगी तो भी ये मसला कर सकता है। इसके अलावा यहाँ पे देखें ये, ये एक solid state solid state relay लगी हुई है जिसका नंबर है A Q H double two two three. तो अगर ये ख़राब हो जाती है तो फिर भी ये मसला कर सकता है। तो इनमें पॉसिबल यही चीज़ें हैं जो कि फॉल्टी हो सकती हैं। तो अगर आप इन चीज़ों को चेंज कर लें तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अगर लो साइड पे मसला आ गया तो लो साइड पे देखें ये एक यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, एन पी एन ट्रांजिस्टर है। अगर ये किसी वजह से एन पी एन ट्रांजिस्टर है, किसी वजह से क्यू फोर ये ख़राब हो जाता है तो फिर भी ये मसला कर सकते हैं। तो ये इनकी चीज़ें हैं, अगर इनमें से कोई चीज़ ख़राब होगी तो ये करेगा, मसला करेगा। लेकिन ज़्यादातर चांसेस इस आईसी के, इस रेजिस्टेंस के और इसके अलावा ये कैपेसिटर्स के हो सकते हैं और ये ये कैपेसिटर हो सकता है या फिर मोटर खुद हो सकती है। ये बाकी लो साइड पे कम आता है, लेकिन कभी कभार ये फॉल्ट आता है यहाँ पे। अब दोस्तों इसमें आपको ये इन्फॉर्मेशन भी दे देते हैं कि कंपनी ने जो ई वन का error है इसको क्या नाम दिया हुआ है। तो ई वन जो है वो कंपनी ने कहा है कि ये इंडोर का फॉल्ट हो जबकि इसमें फ़ैन मोटर ना चल रही हो, यानी कि इंडोर फ़ैन मोटर प्रॉब्लम। तो इसी तरह इसके साथ साथ एक और फॉल्ट इसी तरह का फ़ैन मोटर के लिए आ सकता है, लेकिन वो किस सूरत में होगा, वो ई टू की सूरत में होगा। तो जब ई टू का मसला आएगा तो वो फिर क्या मसला हो सकता है वो भी आपको बताते हैं। तो चले इसके बारे में आपको मुकम्मल तफसील देते हैं। तो देखें यहाँ पर भी ये पीसीबी का फॉल्ट होगा कंप्लीटली, क्योंकि जब पीसीबी में फॉल्ट आएगा तो E2 error आएगा। इसमें जो फ़ैन मोटर है वो बिल्कुल ठीक होगी, कैपेसिटर बिल्कुल ठीक होगा, बाकी का जो मैंने आपको ये सर्किट दिखाया है उसमें कोई फॉल्ट नहीं होगा। फॉल्ट मैं आपको बताता हूँ कि ये कहाँ पे होगा। देखें इसको कंपनी ने जो नाम दिया है वो ज़ीरो क्रॉसिंग वोल्टेजेस का नाम दिया है। तो ज़ीरो क्रॉसिंग वोल्टेजेस क्या होते हैं वो आपको बताते हैं आज। तो ज़ीरो क्रॉसिंग वोल्टेजेस जो है वो मोटर को ऑपरेट करने के लिए कुछ वोल्टेजेस होते हैं जो कि एस एम पी एस की तरफ से जा रहे होते हैं। तो वो मैं आपको बताता हूँ वो कैसे होते हैं। देखें यहाँ पे दो ऑप्टोकपलर लगे हुए हैं, एक है जी एच पी वन, दूसरा है एच पी टू। तो जो एच पी वन है ये जो है ये तो फीडबैक है टू द, इसको फीडबैक आ रही होती है देखें यहाँ पे वोल्टेज डिटेक्टर लगा हुआ है, तो ये फीडबैक हासिल करके तो इसको जो इसका चोपर है यहाँ से इसको ऑन रखता है, स्विचिंग का काम करता है, इस मॉसफेट को ऑन रखता है, ठीक है। अगर ये ख़राब होगा तो फिर तो बिल्कुल ही जी ये, ये काम नहीं करेगा, पूरा यूनिट ही काम नहीं करेगा। लेकिन अगर इसके साथ वाला ऑप्टोकपलर है जो एच पी टू है, अगर ये ख़राब होगा तो यहाँ पे जो वोल्टेजेस बन रहे हैं, देखें यहाँ के वोल्टेजेस बन के तो सीधे जाते हैं जो फैन मोटर है उसके पीजी या इसके जो फीडबैक है उसकी तरफ। तो यहाँ पे अगर ये वोल्टेजेस नहीं आएंगे तो फिर इसमें ये आपको error टू या ई टू का error दे सकता है। अब इसमें ख़राब क्या क्या हो सकता है, तो ख़राब देखें, या तो ये ऑप्टोकपलर ख़ुद ख़राब हो जाएगा तो फिर भी ये मसला कर सकता है। इसके अलावा यहाँ पे रेजिस्टेंस लगी हुई है, ठीक है, तो रेजिस्टेंस नंबर पचपन और रेजिस्टेंस नंबर जो छप्पन है, इनमें से एक ख़राब हो जाए, कोई भी एक ख़राब हो जाए तो फिर भी ये मसला आ सकता है। इसके बाद यहाँ पे देखें, यहाँ पे डायोड नंबर सिक्स जो है इसमें अगर मसला आ जाए तो फिर भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस तरह से ये चीज़ें देखने की ज़रूरत है कि इनमें से क्या चीज़ ख़राब है। इसके अलावा एक और चीज़ भी है जो कि बहुत ज़रूरी है। तो अगर ये देखें यहाँ पे ज़ीरो की रेजिस्टेंस लगी हुई है, अगर ये ज़ीरो की रेजिस्टेंस जल जाती है, यहाँ से वोल्टेज हाई या कुछ मसला आ जाता है, शॉर्ट सर्किट होता है, तो ये जलने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो अगर ये ख़राब हो जाती है तो फिर भी ये मसला कर सकती है। तो इस तरह से ये आप चीज़ें चेक कर लें। तो उम्मीद करता हूँ कि इस तरह से ये आप जो ई टू का error है वो भी ठीक कर लेंगे।